नमस्कार, हमारे चानल हिंदू रिच्वल्स में आपका स्वागत है प्राण रक्षक, पमन देव हैं, फिर गणियेश जी की प्रथम पूजा क्यूं होती है एक पौरारी कथा के अनुसार प्राचिंग काल में एक बार देवताओं की सभा हुई और उनके मधे यह प्रसंग उठा कि सबसे श्रेष्ट कौन है सभी देवता अपने अपने को श्रेष्ट समझ रहे थे इसी तरह कुछ भी निवन्य ना हो सका अंततह निशित हुआ कि जो तीनों लोकों की सबसे पहले परिक्रमा करके इस स्थान पर पहुँचेगा वही सरोश्रेष्ट एवं प्रथम पुज्य होगा यह सुनकर सभी देवता अपने अपने तीवरिगामी वहानों पर सवार होकर तीनों लोकों की परिक्रमा करने चल पड़े किन्तु भारी भरकम शरीष्वाले कनेजी अपने वाहन मुष्चक के साथ वही रह गए किन्तु नोहोंने अपना साहस नहीं खोया वे वहां से चल कर उसी स्थान पर गए जहां उनके मातापिता शीव और पार्वति बैठे होई थे उन्होंने मातापिता की तीन बार परिक्रमा किये और जाकर सभापती की आसन पर बैठ गय कर रोधित होकर अपने मुगदर का प्रहार उनके दात पर किया गणिह जी का एक दात टूट गया तभी से वे एक दंत हो गए ततपशाद गणिह जी सभी देवताओं के समक्ष तर्क प्रस्तूत किया कि तीनों लोकों की सुख संपदा माता-पिता के चरणों में विराजती ह माता-पिता की चरण सेवा ही सर्व परी है जो इनके चरणों को छोड़कर लोकों का भ्रहमन करता है उसका सारा परिश्रम विर्थ चला जाता है वस्तुतह गणेश जी में जो विशिष्टाए हैं चिदी मानव उन्हें ग्रहन कर ले तो वह भी अपने समाज में प्रथम प सुनने की प्लेणा देते हैं नीचे की ओर लटकी नाग खत्रों को सुनने की प्लेणा देती है एक दाथ से वचन बद्धता तथा छोटी आखे ध्यान मगनता की ओर संकेत करती हैं मोटा पेट पाचन शक्ति और धहरता का प्रतीक है विग्णू के विना शेतु हाथ में प हिंदू रिचुल्स को सब्सक्राइब करना और बेल आइकोन को क्लिक करना ना भूले धन्यवाद